Hello everyone, welcome to Economics Preparation. Chhattisgarh में असिस्टेंट प्रोफेसर की वैकेंसी आने वाली है और आपने ये देखा होगा कि कई ऐसे राज्य हैं जहां पे जब असिस्टेंट प्रोफेसर की वैकेंसी आनी होती हैं, उससे पहले वहां पे क्या होता है, उससे पहले सेट के फॉर्म आते हैं। सेट के फॉर्म ऐसे स्टूडेंट्स के लिए जो कि नेट नहीं पास कर पाए हैं, ठीक है ना। तो इसकी इंफॉर्मेशन पहले से ही आप सभी को रही होगी कि सेट के फॉर्म आने वाले हैं छत्तीसगढ़ राज्य में, सेट का एग्जाम होगा जुलाई के आसपास और उसके बाद वहाँ पे असिस्टेंट प्रोफेसर, जिसे आप एपी के नाम से जानते हैं शॉर्ट में, तो असिस्टेंट प्रोफेसर की वहाँ पे वैकेंसी आएगी। और इस क्रम में एक नोटिफिकेशन आज जारी किया गया है। चलिए उस नोटिफिकेशन के बारे में आप सभी के साथ मैं चर्चा कर लेता हूं कि क्या है उस नोटिफिकेशन में और क्यों आपको जानना चाहिए इस नोटिफिकेशन के बारे में। यहाँ पे आप देख सकते हैं 5 मार्च को ये नोटिफिकेशन जारी किया गया है और बहुत ज़्यादा सारी बातें पढ़ने का कोई मतलब नहीं है, सीधे सीधे पॉइंट पे आप देख सकते हैं। आ, सेट के जो आवेदन होंगे Vyapam dot C G state dot G O V dot in पे किए जाएंगे। इसके अलावा आपको क्या ध्यान रखना है, इसके अलावा आपको ध्यान रखना है कि कब से ये आवेदन शुरू किए जाएंगे, तेरह मार्च सॉरी सॉरी तेरह मई 2024, ठीक है ना। तेरह मई 2024 से फॉर्म फिल होने शुरू होंगे और 9 जून तक फॉर्म को आप भर पाएंगे। और परीक्षा की जो संभावित तिथि है वो कब है, 7 जुलाई 2024। तो अभी देखो फॉर्म भरने में भी टाइम है, साथ ही साथ एग्जाम होने में भी टाइम है, ठीक है। अच्छा, इसी को टारगेट में रखते हुए Economics Preparation ऑनलाइन इंस्टीट्यूट के द्वारा छत्तीसगढ़ राज्य पात्रता परीक्षा हेतु इकोनॉमिक्स का एक complete batch Economics Preparation mobile application में अवेलेबल है और एप्लीकेशन की लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, तो वहां से जाकर के आप ऐप को डाउनलोड करके और उसमें अपने बेसिक डिटेल इंटर करके इस बैच के बारे में और जानकारी ले सकते हैं। देखो, जो सेट का एग्जाम होता है किसी भी राज्य का, तो कुछ बातें आपको ध्यान में रखनी होती हैं। क्या क्या कि पहली चीज तो ये नेट से आसान होता है, है ना, यूजीसी नेट से ये थोड़ा सा इजी होता है। कारण क्या है, जब ये यूजीसी नेट जितना ही कठिन रहे तो फिर सेट कराने का मतलब क्या, पैटर्न बिल्कुल वही रहेगा जैसे आपका यूजीसी नेट का होता है। दो पेपर, एक पेपर वन जो जनरल पेपर होता है 50 क्वेश्चन का, एक पेपर टू आपका होगा सब्जेक्ट यानी कि इकोनॉमिक्स का, जिसमें 100 एमसीक्यू रहेंगे आपके इकोनॉमिक्स के, और जनरल पेपर में 50 क्वेश्चन रहेंगे जिसमें teaching aptitude, research aptitude, communication, ICT, तमाम ऐसी चीजें उसमें शामिल होती हैं, ठीक है ना। बाकी आपका इकोनॉमिक्स सिलेबस की बात करें, जो पिछला सेट हुआ था 2019 में, उसमें जो सिलेबस दिया गया था वो वही दिया गया था जो यूजीसी नेट का होता है, ठीक है ना।
तो अभी भी आपको यूजीसी नेट वाला सिलेबस फॉलो करना है। अच्छा, मोबाइल एप्लीकेशन जिसके बारे में मैंने आपसे चर्चा की है, Economics Preparation Mobile App, तो उसमें आप जाएंगे तो आपको सिलेबस भी मिल जाएगा, ठीक है, जो यूजीसी नेट का सिलेबस है जो कि आपके सेट के लिए भी वैलिड रहेगा। और इसी के साथ साथ आपको वहां पे और क्या मिल जाएगा, जो 2019 में एग्जाम हुआ आपका, 2019 में जो आपका सेट का एग्जाम हुआ, तो उसके प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर भी आपको एप्लीकेशन में मिल जाएंगे। एक उसमें सेक्शन आपको दिखेगा प्रीवियस ईयर क्वेश्चन वाला, वहां पे आप जाएंगे, सभी राज्यों के वहां पे क्वेश्चन पेपर अवेलेबल हैं। वहां पे आप जब छत्तीसगढ़ राज्य वाले ऑप्शन में जाएंगे तो वहां पे आपको प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर मिल जाएंगे, कौन सा, जो 2019 में एग्जाम हुआ था, उसमें जनरल पेपर भी वहां पे आपको मिल जाएगा और इकोनॉमिक्स भी मिल जाएगा। तो क्वेश्चन के स्टैंडर्ड को देख करके और अभी से आप अपनी तैयारी शुरू करिए। आपके पास देखो दो चांस रहेंगे, एक तो ये कि जो जून में यूजीसी नेट एग्जाम होना है, आप उसके लिए अच्छे से तैयारी शुरू करिए। ध्यान रखने वाली बात यह है कि आपको जो अपनी तैयारी शुरू करनी है वो करनी है जून 2024 में जो आपका यूजीसी नेट का एग्जाम होना है, ठीक है, यूजीसी नेट का एग्जाम। और कोशिश करिए कि आप यूजीसी नेट पास कर लें, क्योंकि अगर आप यूजीसी नेट पास करेंगे तो आप किसी भी स्टेट में आने वाली असिस्टेंट प्रोफेसर की वैकेंसी में शामिल हो पाएंगे। इन केस यूजीसी आपका रह जाता है कुछ नंबर से, तो अगर आपकी तैयारी अच्छी रहेगी ना, तो ये आप कंफर्म समझ लीजिए कि आपका सेट का एग्जाम जरूर क्वालिफाई होगा। और सेट का एग्जाम होगा, उसके बाद रिजल्ट आएंगे, उसके बाद आपकी क्या वैकेंसी आएगी। तो अपनी तैयारी को इस हिसाब से आपको करना है कि आपका यूजीसी नेट निकले, ठीक है, यूजीसी नेट भी आप निकाल लें, सेट में अप्लाई अगर आप कर रहे हैं तो सेट भी आपका निकले, और एक अच्छी तैयारी के साथ आप असिस्टेंट प्रोफेसर का भी एग्जाम दें ताकि आपको असिस्टेंट प्रोफेसर की नौकरी मिल सके। कोई भी जानकारी लेनी हो, कोई भी क्वेरी हो, कमेंट बॉक्स आप सभी के लिए ओपन है, वहां पे आप अपने क्वेश्चंस पूछ सकते हैं। मोबाइल एप्लीकेशन को इंस्टॉल करें और वहां से आप प्रीवियस ईयर पेपर, सिलेबस, बहुत सारे free lecture, PDF notes, MCQ practice, बहुत सारी चीजें आपको नए वाले एप्लीकेशन में मिलेंगी। तो गूगल प्ले स्टोर से आप डायरेक्ट Economics Preparation सर्च करके भी मोबाइल एप्लीकेशन को क्या डाउनलोड कर सकते हैं। इसके अलावा इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मैं आपको उसका लिंक प्रोवाइड करा दूंगा। और टारगेट में रखें यूजीसी नेट और CG SET, Chhattisgarh राज्य का सेट एग्जाम, दोनों को टारगेट में रखना है। यूजीसी नेट के स्टैंडर्ड की तैयारी करनी है और एग्जाम क्रैक करना है। Thank you everyone.